बयाना रास्ते को लेकर किया प्रेदर्शन रोड को जल्दी बनाय जाने की उठाई मांग देखी बयाना से देवी सिंग प्रिजापत की रिपोर्ट बयाना दो वर्षों से जरजर पड़ी रोड को लेकर ग्रामिन लोगों ने नाराजगी जताई है वही प्रदेशन कर जल्दी ही रोड को सही कराने की मांग की समाज सेवी गुर्जन नेता अतर सिंग कामर ने बताया की गउघाट चोकी से होकर जो रोड विविन गावों को जोडता है उसकी हालत दो वर्षों से बहुत जादा खराब है कई बार पी जबलू जी विभाग सांसा देवन वधायक को आउगत कराने के बाद भी इस मार्ग पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है जबकि यह मार्ग बयाना का सबसे बड़ा शांती वन्शमशान घाट, कोलू पुरा, थाना डांग, शाहपुर नंगला, छेरा, डांडा गाउ, नवलापुरा, दोरव घटा होते हुए करोली जिले को निकलता है यही मार्ग थाना डांग होते हुए बान बारठ भी निकलता है, परन्तु इस रास्ते पर विभाग का बिलकुल भी ध्यान नहीं है खराब रास्ती के वज़ा से आए दिन रहागीर चोटिल होते रहते हैं अगर प्रशासन द्वारा इस रास्ते पर ध्यान नहीं दिया गया, तो इन गाओं के लोग ओगर परदर्शन को मजबूर होंगे चयता आए प्रशन को मित्शन वाप डिलक में भी ऑटर्शन के शामा, प्रशान के अधरकेशन थे बहसे बहसे आए अगर वास्ते विज़तारा है कि अग्याना तैसिरते गवगाट चोकी से लेकर के ग्राम पंचा थाना डांग साहफुट डांग वा ग्राम घुनेनी जिसमें करोली का डाड़ा गाम ग्राम पंचायत जमुरा ग्राम पंचायत मासरपुर तक यात्रीगान बयाना बिलोंग करते हैं ये रोड़ दो साल से टूटा पड़ा हुआ है पूर्वती कॉंगरे सरकार से भी प्रात्रा की थी बिदायकों से अवगत कराया था सांसतों का अवगत कराया था और सरकार ये बर्तमान सरकार के भी कई बाद सिकात कर चुके हैं मगर इस रोड की दुर्दसा जैसी की जैसी है आम जन को भारी दुर्गटनाओं का सामना करना पड़ रहा है रोज हास्से हो रहे हैं सरकार और अदकारी सब मूख बने हुए हैं हमारी प्रात्राएं हमारी रोड को सीग्र बनवाया जाए जाते आमजन को राहत मले मेरी सबी को राम राम सा गुर्जनतर सिंग